इस वीडियो में पढ़ेंगे हम allusion के बारे में। Allusion भी एक डिवाइस होती है, लिटरेरी डिवाइस। आपने इसे पहले पढ़ा होगा poetic device. Poetic device सिर्फ वो डिवाइस होती है, वो शैली होती है, वो लिखने का प्रकार होता है जो सिर्फ पोइट्री में प्रयोग किया जाए। और लिटरेरी डिवाइस में क्या अंतर होता है, वो पोइट्री के साथ साथ जो बाकी और विधाएं बच गई, जैसे कहानियाँ हैं, उपन्यास है, संस्मरण है, और भी बहुत सारी विधाएं होती हैं लिखने की, उन सभी में प्रयोग किया जाता है, पूरे literature में, पूरे साहित्य में प्रयोग किया जाता है, उसको कहेंगे हम लिटरेरी डिवाइस। जो सिर्फ पोइट्री में प्रयोग की जाए उसको कहेंगे हम poetic device. तो allusion जो है it's a literary device, ये एक लिटरेरी डिवाइस है, एक साहित्य लिखने की शैली है, एक कला है। It is a brief reference to a person. Brief होता है संक्षिप्त, छोटा सा, और रेफरेंस होता है जिक्र करना। इसमें जिक्र किया जाता है बिल्कुल थोड़ा सा, टू ए पर्सन किसी व्यक्ति का, प्लेस किसी स्थान का, इवेंट किसी घटना का, और सम अनदर बुक या कि फिर किसी दूसरी किताब का या बुक का जिक्र किया जाता है। It is used, इसका प्रयोग किया जाता है to describe a subject in detail, कि जब हम किसी विषय को डिटेल में, विस्तार में डिस्क्राइब करना चाहते हो, वर्णन करना चाहते हो, तब इसका प्रयोग किया जाता है। अपनी नॉलेज को दिखाने के लिए कह सकते हो किसी सब्जेक्ट पे, और उस सब्जेक्ट के बारे में डिटेल में बताने के लिए इस विधा का, डिवाइस का, allusion का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है जो अपने सिलेबस की पोएम है उससे, the poem the world is too much with us has allusion of ancient Greek gods Triton and Proteus. अब जो हम अपने सिलेबस में पोएम है the world is too much with us by William Wordsworth, उसमें इस डिवाइस का प्रयोग है, allusion का प्रयोग है। कैसे? उसमें जो एंशिएंट ग्रीक गॉड हैं उनका जिक्र किया गया है, बिल्कुल लास्ट का स्टेंजा है, और उसमें तुम देखोगे, पढ़ भी रखी होगी तो बिल्कुल एज it is याद आ जाएगी। उसमें दो ग्रीक गॉड का जिक्र किया है, ट्राइटन और प्रोटियस का। तो ये थी वीडियो allusion पे। वीडियोस थोड़ी सी जल्दबाजी में बनाई जा रही है, मुझे इसमें सिर्फ चार पॉइंट्स ही ध्यान में रहे, क्योंकि और पोएम मुझे ध्यान में नहीं आई। किसी और पोएम में भी इस डिवाइस का प्रयोग हो तो आप और पॉइंट बना के इसमें लिख सकते हैं। जितनी भी poetic devices थी उनमें जितनी वीडियो बनाई है उनसे काम चल जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन में आपसे तीन पूछी जाती हैं और कोई दो लिखनी होती हैं, तो इतनी करवा रखी हैं कि उनसे काम चल जाए। अब कुछ स्टूडेंट्स कमेंट्स कर रहे थे कि ग्रामर का जो पोर्शन है उसके ऊपर भी वीडियो बनाई जाए, तो इतना टाइम तो नहीं है कि पूरा पोर्शन कवर हो जाएगा, लेकिन जो कुछ मेन टॉपिक हैं जैसे नॉन फाइनाइट है और एक आधा कोई और टॉपिक क्लोज वगैरह पे तो बना रखी है, पता नहीं आपने देखी भी है या नहीं।
देखी है तो भी ठीक है और नहीं देखी तो भी ठीक है, क्योंकि वो इस तरह से करवाया जाएगा, क्योंकि अब आपके जो डेज़ हैं एग्ज़ाम में वो बहुत कम है। वो इस तरह से करवाया जाएगा कि एकदम से समझ में भी आ जाए और वो समझ में आया हुआ एग्ज़ाम में काम भी आए। तो पूरी कोशिश की जाएगी एक या दो टॉपिक पे वीडियो बनाने की। एक बात और थी स्टूडेंट्स कि जैसे फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन है वो काफ़ी मार्क्स की आती है, पाँच या छः मार्क्स की तो लगभग सभी यूनिवर्सिटीज़ में आती आती है। अलग अलग पोएम की फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन ना करवा के पूरी एक वीडियो बना दी जाए जिसमें इंपॉर्टेंट सारे वर्ड्स कवर हो जाएंगे और लगभग उसी में से फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन आ जाएगी। आप नीचे कमेंट करके बता सकते हो कि कौन सी वीडियो की ज़्यादा ज़रूरत है, फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन वाली की या फिर ग्रामर का जो पोर्शन है उस वीडियो की। जो भी पहले तुम कहोगे वही वीडियो आ जाएगी।